तो पिछले पार्ट में हमने देखा था कि जोशियान को याओ यिन पर थोड़ा शक होता है, मगर फिर जोशियान को पता चल चुका था कि जिंग और उसकी टीम किस रास्ते से भाग रही है, इसीलिए वो सीधा वहां आ जाती है। यहाँ पर जिंग ने वो बैरियर क्रिएट कर रखा था जिसकी वजह से वो बाहर से किसी को दिखाई नहीं दे रहे थे, लेकिन जोशियान कहती है कि उसके पास एक तरीका है जिससे वो उन लोगों को ढूंढ सकती है। अब इस पार्ट की स्टार्टिंग पिछले पार्ट के आगे से ही होती है। हम देखते हैं कि अभी भी वो सभी वहाँ बैरियर के अंदर ही थे और जोशियान इन्हें ढूंढते हुए आगे बढ़ रही थी। उसका प्लान सिंपल था, अगर ये लोग किसी बैरियर के अंदर छुपे हैं तो वो उतनी जगह में चलकर वो उस बैरियर को ढूंढ लेगी। अब हम देखते हैं कि वो बिल्कुल सही रास्ते पर जा रही है क्योंकि वो बैरियर वहीं पर था और अगर वो उसी तरह से आगे बढ़ती रही तो उस बैरियर से वो टकरा जाती। इसलिए ये चीज़ देखते हुए जिंग और पूरा ग्रुप वहाँ से भागता है। वैसे वो उस बैरियर को लेकर दूसरी जगह पर जा रहे थे, लेकिन इस तरह उनसे दौड़ते वक्त जोशियान ने उनको महसूस कर लिया था और पहले तो उसे डाउट था कि वो यहाँ पर है, लेकिन अब उसे थोड़ा-थोड़ा यकीन भी हो चुका था। अब हम देखते हैं कि ये लोग एक पत्थर के पास आ जाते हैं और यहाँ पर जोशियान कहती है कि मुझे पता है कि तुम लोग यहीं पर हो और मुझसे बचने के लिए भाग रहे हो, लेकिन अब और ज़्यादा देर तक नहीं। और इतना कहते हुए वो अपना एक बहुत बड़ा फॉर्मेशन क्रिएट करती है, जिस फॉर्मेशन के बाद वहाँ पर एक और बैरियर क्रिएट हो जाता है और ये बैरियर बहुत ही ज़्यादा बड़ा था और इसने बहुत सारे एरिया को कवर कर रखा था और उसी एरिया में जिंग का बनाया हुआ वो बैरियर भी आ जाता है। और इस बैरियर की खास बात ये थी कि इस बैरियर के अंदर से कोई भी बाहर नहीं जा सकता। इसका मतलब अब जिंग और उसका पूरा ग्रुप यहाँ पर कैद हो चुका है। ये देखते हुए जिंग सभी से पूछता है कि अब हम क्या करें, तो इस बार तो वो लोग कुछ नहीं कह पा रहे थे, मगर फिर शियाओ कह पड़ती है कि हमें अब फाइट करना चाहिए, जिस पर जिंग उससे कहता है कि नहीं, अभी हमारे पास इतनी पावर नहीं है कि जो शियान से फाइट कर सके। अब शियाओ उसकी बात मान जाती है और फिर वो लोग वहीं बैठकर जोशियान को देखना स्टार्ट कर देती हैं। वैसे इसके बाद तभी जिंग को एक आइडिया आता है। वो शियाओ से कहता है कि टेम्पल गॉड ने तुम्हें अपनी पावर्स दी है, इसका मतलब तुम अब इस टेम्पल को भी कंट्रोल कर सकती हो। पहले तुमने इसकी एनर्जी को फील किया था, तो अब तुम्हें बिल्कुल वैसा ही करना होगा। ये बिल्कुल मुश्किल नहीं है, तुम्हें बस टेम्पल कंट्रोल कर कर यहाँ एनर्जी रिलीज करनी है, जिससे ऐसा लगे कि टेम्पल में कुछ प्रॉब्लम है और अब ये सेल्फ डिस्ट्रैक्ट होने वाला है। अब ये बात समझकर शियाओ वहीं पर बैठ जाती है और कल्टीवेशन स्टार्ट कर देती है। अब उस टेम्पल से कनेक्ट होने में थोड़ा टाइम लगता है, पर फिर वो टेम्पल के साथ कनेक्ट हो ही जाती है। अब यहाँ हम देखते हैं कि उसके कनेक्ट होने के बाद वो उस टेम्पल को कंट्रोल कर पा रही थी। अब वो उसकी एनर्जी को रिलीज करती है, जिस वजह से वो टेम्पल हिलने लगता है। अब सभी सोल्जर और स्टूडेंट जो जो कोई यहाँ आए थे और जो जो कोई जिंदा बचे हैं वो बहुत ज़्यादा शौक लग रहे थे, क्योंकि अभी वो टेम्पल से बाहर भी नहीं निकल सकते थे, क्योंकि ये जोशियान का ऑर्डर है।
और अब ये टेम्पल भी हिलने लगा है तो अंदर भी नहीं रह सकते। साथ ही अब जिंग शियाओ का एनर्जी बढ़ाने का कह देता है, जिसके बाद वह चारों तरफ और ज्यादा खतरनाक तेजी से एनर्जी निकलना स्टार्ट हो जाती है। अब यहाँ इस तरह से हम देखते हैं कि याओगिन अभी जोशियान को समझा रही थी कि मास्टर हमें यहाँ से निकलना चाहिए, यहाँ पर रहना खतरे से खाली नहीं है। मेरे हिसाब से शायद ये टेम्पल खुद से ही टूट रहा है, क्योंकि अब यहाँ पर कोई गॉड है ही नहीं। अब इस बात पर शौक होने की जगह जोशियान कहती है तुमने बिल्कुल सही बात की है, यहाँ पर तो कोई गॉड है ही नहीं, तो क्यों ना मैं ही टेम्पल को कंट्रोल कर लूँ। और इतना कहते हुए वो अपनी एनर्जी को ऊपर की तरफ रिलीज करती है। इस वजह से टेम्पल्स को फर्क पड़ता है और उसकी एनर्जी इतनी ज़्यादा थी कि वहाँ शियाओ को तक उसकी वजह से बहुत पेन होता है, यहाँ तक कि उसके मुंह से खून तक निकल आया था। और इसी चीज़ के कारण यहाँ पर जोशियान को लोगों की ब्रीथ सेंस हो रही थी। अब वो पहले तो ध्यान से इधर उधर देखती है और उसके बाद इस बैरियर की डायरेक्शन में अटैक करने के लिए आगे बढ़ जाती है। उसने बिल्कुल सही डायरेक्शन पकड़ी थी क्योंकि जिंग और उसका बैरियर यहीं पे था। उसका ये अटैक सीधा इन लोगों पर लगता है, इस कारण से जिंग तुरंत ही आगे आता है और अपनी पावर से जोशियान के पावरफुल अटैक को रोकने की कोशिश करता है। इसकी वजह से जोशियान ने पहले तो वो बैरियर तोड़ दिया था और जब उसके हाथ से एनर्जी रिलीज होती है उसके कारण ये सभी लोग पीछे आ जाते हैं। अब यहाँ पर आने के बाद जिंग तुरंत ही बिना समय गंवाए अपनी सारी तलवार निकालकर उनके मल्टी स्वॉर्ड क्लोन से जोशियान के ऊपर अटैक करता है, लेकिन जोशियान उन सभी तलवारों को डोज कर देती है और उसके बाद सीधा आगे बढ़कर जिंग पर हमला करती है। यहाँ जिंग इस एनर्जी को सह नहीं पाया था और जिंग एनर्जी भी कम थी, इसी कारण से वो वहाँ इसे सीधा नीचे की तरफ फेंक जाता है। लेकिन पहले ही वो अपनी तलवार को वापस से खींचता है और अब वो उसी तरफ से आ रही थी, लेकिन फिर से जोशियान उन सभी को देख लेती है तो वो बहुत ही इजीली जिंग के अटैक से बच जाती है और यहाँ पर जिंग बहुत ही ताकत से जमीन पर गिरता है। साथ ही इसे उसे बहुत ज्यादा चोट भी आई थी और ये सभी लोग कह रहे थे कि ब्रदर तुम ठीक तो हो। इस तरफ हम देखते हैं कि याओगिन को अभी भी जिंग की चिंता हो रही थी, मगर वो आगे आकर कुछ नहीं कर सकती। अब हम इस तरफ आ जाते हैं जहाँ पर जोशियान अभी शियाओ की तरफ बढ़ रही थी। अभी शियाओ तो अपने कल्टीवेशन में लगी हुई थी, इसीलिए वो उसे देख नहीं सकती थी, पर तभी बारबेरियन जोशियान की तरफ भागता है और उसे रोकने की कोशिश करता है, लेकिन जोशियान अपने एक अटैक में से उसे दूर फेंक देती है। मगर यहाँ बारबेरियन ने हार नहीं मानी थी, वो जोशियान का पैर पकड़ लेता है, मगर इसके बाद जोशियान अपनी किसी पावर का इस्तेमाल करती है, जिसकी वजह से बारबेरियन की बॉडी पूरी तरीके से डिसअपियर हो जाती है और वो वही मारा जाता है। ये चीज देखकर वो सभी बहुत ज्यादा शॉक थे और उन्हें बुरा भी लग रहा था, मगर अब यहाँ की सिचुएशन देखनी जरूरी थी। तो हम देखते हैं कि जोशियान आगे बढ़ रही थी और शियाओ की तरफ जा रही थी, लेकिन अब येरेन और जिंग दोनों ही एक साथ आगे बढ़ते हैं और साथ में जोशियान को रोकने की कोशिश करते हैं, पर जोशियान की पावर ज्यादा थी, एक उन दोनों को ही नीचे फेंक देती है और इसके बाद अब वो उनकी तरफ ही वो अटैक करने वाली थी जो उसने बारबेरियन के ऊपर किया था, मगर इसी वक्त अचानक से वो सभी वहीं पर रुक जाते हैं। अब वो चाहते हुए भी हिल नहीं पा रहे थे। वो सभी लोग ये देखकर शौक थे और उन्हें समझ में नहीं आ रहा था कि वो हिल क्यों नहीं पा रहे।
अब हम देखते हैं कि असल में ऐसा शियाओ की वजह से हो रहा था। उसने उस टेम्पल की पावर को अनलॉक कर लिया था और अब वो गुस्से में खड़ी होती है और उसकी आंख में अलग ही एक लाइट निकल रही थी। वो कहती है कि बस अब और नहीं। यहाँ पर जुशियान मन में कह रही थी कि मैं हिल क्यों नहीं पा रही हूँ, मगर अब यहाँ शियाओ अपनी एनर्जी रिलीज करती है। उसकी एनर्जी बहुत ही ज़्यादा थी, मगर तभी ये पार्ट ये भी खत्म हो जाता है। अब अगले पार्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करना तो कंपलसरी है ही। अब मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye guys and take care.